बॉलीवुड सेलेब्स सबसे ज़्यादा अपने शानदार तरीके से रहन सहन के लिए पॉपुलर रहते हैं। आए दिन इंडस्ट्री में ब्रेकअप और लिंकअप जैसी खबरें भी आती रहती हैं, लेकिन बॉलीवुड में कई ऐसी एक्ट्रेस हैं जिन्हें सिंगल रहना चुना। इस लिस्ट में तब्बू, अनु अग्रवाल और नगमा जैसे नाम शामिल हैं। उन्नीस सौ उनसठ से लेकर 1973 तक आशा पारेख ने बॉलीवुड पर राज किया था। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आशा एक समय निर्देशक नासिर हुसैन संग रिलेशनशिप में थी। अपनी आत्मकथा में उन्होंने स्वीकार भी किया है कि वो नासिर से प्यार करती थी। कई मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सुरैया और सुपरस्टार देव कुमार एक दूसरे को बेहद पसंद करते थे, लेकिन फैमिली की वजह से कभी एक नहीं हो पाए। बॉलीवुड की उन एक्ट्रेस में तब्बू की भी गिनती होती है जिन्होंने अभी तक शादी नहीं की। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो तब्बू और तेलुगु सुपरस्टार नागार्जुन रिलेशनशिप में थे। 1970 और 1980 के समय में सुलक्षणा पॉपुलर एक्ट्रेस थी, जिन्होंने टॉप एक्ट्रेस के संग काम किया। संजीव कुमार से वो प्यार करती थी और शादी के लिए रिक्वेस्ट भी किया था। उसके बाद उन्होंने कभी शादी नहीं की। नगमा बॉलीवुड इंडस्ट्री का लोकप्रिय चेहरा रही हैं। नगमा ने भी अभी तक शादी नहीं की है। नगमा को अपना प्यार तो मिला, लेकिन उस प्यार को अपनी ज़िंदगी में शामिल ना कर सकी, इसलिए नगमा ने ज़िंदगी भर कुंवारी रहने का ही निश्चय किया। प्रवीण बाबी की गिनती 70 और 80 के दशक की सबसे ग्लैमरस एक्ट्रेस में होती थी। कई लोगों के संग उनके रिलेशनशिप की खबरें भी आईं, लेकिन उन्होंने कभी शादी नहीं की। आशिकी जैसी सुपरहिट फिल्म से अपने करियर की शुरुआत करने वाली अनु अग्रवाल एक्सीडेंट का शिकार हुई तो पल भर में उनका चेहरा खराब हो गया। उसके बाद उनका फिल्मी करियर नहीं चल पाया और अब तक उन्होंने शादी भी नहीं की। इस लिस्ट में दिव्या दत्ता का नाम भी शामिल है। दिव्या ने अपने आप को हमेशा रोमांटिक रिश्तों से दूर रखा है। 40 की उम्र में भी उन्होंने अभी तक शादी नहीं की। तो ये थी कुछ ऐसी अभिनेत्रियां जिन्हें प्यार तो मिला लेकिन वो शादी के बंधन में ना बन सकी।